हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने History ghatna chakra का सीरीज स्टार्ट किया है, उस सीरीज में अभी हम लोग देख रहे हैं आधुनिक भारत। इससे पहले हम लोग मध्यकालीन भारत खत्म कर चुके हैं, साथ ही साथ हम लोग पॉलिटी का भी कुछ वीडियो देख चुके हैं। ज्योग्राफी का भी वीडियो जो है वो जल्द ही आप लोगों को अवेलेबल करवा दिया जाएगा। आधुनिक भारत के इतिहास के क्रम में आज हम लोग देख रहे हैं वीडियो नंबर 14। इससे पहले 13 वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है जो कि पूरे डिस्क्रिप्शन के साथ अपलोडेड है। तो चलिए अब बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई थी। तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की जो पहली बैठक है वो पटना में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पटना में। देखिए ये बात है मई 1934 की। मई 1934 में पटना में कांग्रेस समिति की बैठक हुई थी और उसी के दौरान सदस्यों की एक अलग बैठक भी हुई थी जिसे all India Congress socialist party की स्थापना की औपचारिक मान्यता दी गई थी। नेक्स्ट है हमारा कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में हुई थी किस वर्ष? अभी हम लोगों ने देखा कब हुई थी, मई 1934 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मई 1934 में। नेक्स्ट हमारा कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है इसने ब्रिटिश माल के बहिष्कार और करों के अपवंचन की वकालत की थी, ये गलत है क्योंकि देखिए कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो ब्रिटिश उत्पादों तथा करों के बहिष्कार का समर्थन किया था, ना कि करों के अपवंचन का। फिर कह रहा है ये सब ये यह जो है वो सर्वहारा वर्ग का अधिनायकत्व स्थापित स्थापित करना चाहती थी, ये भी गलत है। फिर कह रहा है कि इसने अल्पसंख्यक तथा दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचक क्षेत्र की वकालत की थी, ये भी गलत है। देखिए ये कह रहा है ये सर्वहारा वर्ग का अधिनायकत्व स्थापित करना चाहती थी, ये भी गलत है क्योंकि जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के नेता थे वो समानता के आधार पर समाजवादी समाज की स्थापना करना चाहते थे। सर्वहारा वर्ग का अधिनायकत्व स्थापित करना जो था वो इनका लक्ष्य नहीं था, बल्कि यह मार्क्सवाद का लक्ष्य था। क्लियर है? तो यहाँ क्या है, तीनों का तीनों गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन जो है वो कांग्रेस समाजवादी दल का प्रमुख नेता था? तो ये कौन थे? आचार्य नरेंद्र देव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आचार्य नरेंद्र देव। देखिए कांग्रेस समाज पार्टी की अगर बात करते हैं तो उसकी स्थापना हुई थी 1934 में। संस्थापक थे आचार्य नारायण देव और जयप्रकाश नारायण, और कुछ उनके अन्य सदस्य भी थे जैसे मीनू मसानी, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, गंगा शरण सिंह, कमला देवी चट्टोपाध्याय, ये सब कुछ उनके अन्य सदस्य थे। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ष 1934 में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी का संयोजक कौन था? तो कौन थे? जयप्रकाश नारायण। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जयप्रकाश नारायण। देखिए आचार्य नरेंद्र देव भी ऑप्शन में है। जयप्रकाश नारायण को पार्टी का महासचिव बनाया गया था और आचार्य नरेंद्र देव को अध्यक्ष चुना गया था। तो यहाँ संयोजक पूछ रहा है तो आपका आंसर जो होगा वो जयप्रकाश नारायण होगा। देखिए यह जो बुक आपको दिख रही है परीक्षा मंथन का आधुनिक भारत का ही बुक है। आधुनिक भारत ही हम लोग देख रहे हैं।
लेकिन इस जो घटना चक्र में है वो मेनली पीसीएस का बुक, पीसीएस का जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो घटना चक्र के बुक में क्वेश्चन लिस्टेड किए गए हैं। यह जो परीक्षा मंथन का बुक है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत ही सरल भाषा में लिखा गया है, अगर आप लोग कोई पढ़े होंगे तो आप लोगों को पता भी होगा। साथ ही साथ इस बुक के लास्ट में काफ़ी सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया गया है जिसके बारे में हम पहले भी करंट अफेयर के वीडियो में बात कर चुके हैं। वो ये जो बुक के पीछे जो दिया हुआ है आधुनिक भारत, वो आपके रिवीजन के तौर पे बहुत पर्याप्त क्वेश्चन है। उतना अगर आप आधुनिक भारत में कर लेते हैं तो वो आपके लिए सफिशिएंट होगा, तो वो आप लोग कर लीजिएगा या फिर आप लोग कमेंट करके बताइएगा, मैं आप लोगों को वो उसका वीडियो उपलब्ध करवा दूंगा। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ष 1934 में कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन किया गया था, किसके द्वारा गठन किया गया था? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जयप्रकाश नारायण एवं आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। यहाँ पूछ रहा है Bihar socialist party, Bihar socialist party के संस्थापक कौन थे? जयप्रकाश नारायण। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, Jayaprakash Narayan. Jayaprakash Narayan जो थे वो बिहार सोशलिस्ट पार्टी से ही जुड़े हुए थे और बिहार सोशलिस्ट पार्टी के गठन में गंगा शरण सिंह, रामवृक्ष बेनीपुरी और रामानंद मिश्र ये सब के द्वारा इसका गठन किया गया था। नेक्स्ट है हमारा कि लोकमान के नाम से किसे जाना जाता है? तो लोकमान के नाम से जयप्रकाश नारायण को ही जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जयप्रकाश नारायण। देखिए ये बात है कब, 1942 की, जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था। उसी के दौरान डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और अरुणा आसफ अली के साथ मिलकर गुप्त रूप से भारतीय जनता को संगठित किए थे कौन? जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान पर संपूर्ण क्रांति का आह्वान भी किया था और इन्हें 1999 में मरणोपरांत भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि जयप्रकाश दिवस मनाया गया, तो जयप्रकाश दिवस कब मनाया गया है? अप्रैल 1946 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अप्रैल 1946 में। देखिए अप्रैल 1946 में जयप्रकाश जो थे वो जेल में बंद थे। पटना के बांकीपुर मैदान में एक जनसभा हुई थी और उसी में राजनीतिक बंदियों को जेल में रखने की सरकारी नीति की आलोचना की गई थी और जयप्रकाश की रिहाई की मांग की गई थी। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1936 में हस्ताक्षरित बम्बई मैनिफेस्टो प्रत्यक्ष रूप से समाजवादी आदर्शों के प्रतिपादन का विरोधी था। यह बिल्कुल सही है क्योंकि देखिए 1936 में बम्बई में 21 उद्योगपतियों ने बम्बई मैनिफेस्टो पर हस्ताक्षर किया था और यह मैनिफेस्टो जो था वो प्रत्यक्ष रूप से समाजवादी आदर्शों के प्रतिपादन का विरोधी था, जैसा कि नेहरू ने लखनऊ अधिवेशन में कहा था। फिर कह रहा है इसको समस्त भारत से बृहद व्यापारिक समुदाय का सहयोग मिला था, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और दो दोनों सही है।
नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है हमारा प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडल का गठन। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रांतीय सरकारों का गठन जो है वो निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो ये कौन से अधिनियम के तहत किया गया है? 1935 के अधिनियम के तहत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 1935 के अधिनियम के तहत। देखिए 1935 के अधिनियम के तहत और भी बहुत सारे चीज हुए हैं, जैसे अखिल भारतीय संघ की स्थापना हुई है, केंद्र में द्वैध शासन की व्यवस्था लागू की गई है, संघीय न्यायालय की व्यवस्था लागू की गई है, भारत परिषद का अंत किया गया है और बर्मा को भारत से अलग किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में से किस राज्य में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त किया था? तो देखिए जो चुनाव हुआ था 1935 में, उसकी अगर बात कीजिएगा तो बंगाल, असम, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, पंजाब और सिंध में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत नहीं मिला था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, बंगाल में। और जो जुलाई 1937 में कांग्रेस जो था उसमें छह प्रांतों मद्रास, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत, बिहार, बंबई और उड़ीसा में अपनी सरकारें गठित किया था। नेक्स्ट है हमारा कि 1937 के चुनावों में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या कितनी है। देखिए ये यहाँ ये जो क्वेश्चन है 1937 में चुनावों में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या। देखिए 1935 के भारत सरकार अधिनियम के आधार पर फरवरी 1937 में प्रांतीय विधानमंडलों के चुनाव होते हैं, जिसमें कांग्रेस जो है वो अपने प्रतिद्वंदी दलों का सफाया करते हुए पांच प्रांत मद्रास, बिहार, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत और उड़ीसा में पूर्ण बहुमत प्राप्त करता है। फिर जुलाई 1937 के दौरान छह प्रांतों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने मंत्रिमंडल गठित किए थे। वो प्रांत कौन कौन से थे? मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत। फिर आगे जाकर पश्चिमोत्तर प्रांत और असम में भी कांग्रेस ने अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर गठबंधन मंत्रिमंडल बनाया था। नेक्स्ट है हमारा कि ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित प्रांतों पर विचार कीजिए और उन प्रांतों को पहचानिए जहां 1937 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना था, यह पूछ रहा है। तो कहाँ नहीं बना था? बंगाल में भी नहीं बना था और पंजाब में भी नहीं बना था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 3 और 4 में नहीं बना था। नेक्स्ट है हमारा वह प्रांत जहां 1937 के आम चुनाव के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई थी। तो कहां नहीं बनाई थी? बंगाल में नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बंगाल। देखिए जब जुलाई 1937 के दौरान छह प्रांतों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने मंत्रिमंडल गठित किए थे, वो प्रांत कौन कौन से थे? मद्रास, बंबई, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत। फिर बाद में जाकर पश्चिमोत्तर प्रांत और असम में भी कांग्रेस ने अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर गठबंधन मंत्रिमंडल जो है वो बनाया था। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ष 1937 के चुनावों में कितने प्रांतों में कांग्रेस का मंत्रिमंडल बना था, यह पूछ रहा है। तो छह प्रांतों में बना था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सिक्स, छः। छह प्रांतों में बना था। वो छह प्रांत कौन कौन से थे? मद्रास, बंबई, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत।
नेक्स्ट है हमारा 1935 के अधिनियम के उपरांत उन्नीस सौ सैंतीस में हुए चुनावों में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडल का कार्यकाल था। तो कांग्रेस मंत्रिमंडल का कार्यकाल था 28 महीने का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 28 महीने का। देखिए, जब जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुए थे, फिर जब द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों के स्वीकृति के बिना ही ब्रिटेन जो था वो भारत को शामिल कर लेता है, उसके विरोध में 22 अक्टूबर 1939 को सभी कांग्रेसी मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे देता है। तो तब तक जो टेन्योर होता है वो कितने दिन का होता है? 28 माह का होता है। एक चीज़ और याद रखिएगा, जब कांग्रेस मंत्रिमंडल जो था वो त्याग पत्र दे दिया था तो उसी के खुशी में जो मोहम्मद अली जिन्ना था उसके द्वारा भारत के सभी मुसलमानों ने 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस के दिन मुक्ति दिवस मनाने का आह्वान किया था। नेक्स्ट है हमारा मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो अभी हम लोगों ने देखा कब मनाया था, 22 दिसंबर 1939 को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1939। नेक्स्ट है हमारा कि अपनी किस कार्यकारिणी कमेटी में कांग्रेस ने भू स्वामित्व को समाप्त करने की नीति अपनाई थी? तो यह किसमें? कार्यकारिणी कमेटी उन्नीस सौ सैंतीस में ही। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कार्यकारिणी कमेटी उन्नीस सौ सैंतीस। इसी में ही संयुक्त प्रांत और बिहार में कांग्रेस की जो सरकार थी उसके द्वारा काश्तकारी बिल भी पारित किए गए थे और जो सभी कांग्रेस शासित प्रांतों थे उसमें कृषकों को साहूकारों के चंगुल से बचाने तथा सिंचाई सुविधाओं को बेहतर करने का प्रयास भी किया गया था। नेक्स्ट हमारा उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग सौंपा गया था? देखिए, यह जो उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव के पश्चात अगर यूपी की बात करते हैं तो इस सरकार में प्रधानमंत्री गोविंद बल्लभ पंत को बनाया गया था, कानून एवं न्याय मंत्री कैलाश नाथ काटजू को बनाया गया था और वित्त मंत्री जो है वो रफ़ी अहमद किदवई को बनाया गया था। तो यहाँ वित्त मंत्री पूछ रहा है तो रफ़ी अहमद किदवई होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B. Next question कह रहा है कि कांग्रेस प्रशासित प्रदेशों में मुसलमानों की शिकायतों से संबंधित रिपोर्टों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से रिपोर्टों के सही कालानुक्रम का चयन कीजिए। तो देखिए, पीरपुर रिपोर्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये कब? उन्नीस सौ अड़तीस। वहीं अगर हम लोग शरीफ रिपोर्ट की बात करते हैं तो ये कब? मार्च 1939 में। और Muslim sufferings under Congress rule की अगर बात करते हैं तो ये दिसंबर 1939 में। अब इसको बड़े आराम से आप लोग अरेंज कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए, आज का जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है कांग्रेस का त्रिपुरी संकट 1939। कह रहा है कि 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन निर्वाचित हुए थे? तो 1938 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था हरिपुरा गुजरात में, उसकी अध्यक्षता किए गए थे सुभाष चंद्र बोस के द्वारा और ये सुभाष चंद्र बोस का ये पहला अवसर था जब वो कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Subhash Chandra Bose के द्वारा।
नेक्स्ट है हमारा कि हरिपुरा, जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन 1938 में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में हुआ था, वो निम्नांक वो निम्नलिखित राज्यों में से कहाँ स्थित है? तो हरिपुरा कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात। और यहीं 1938 में अधिवेशन हुआ था जिसकी अध्यक्षता किसके द्वारा? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। एक चीज़ और इस अधिवेशन से याद रखिएगा, इसी अधिवेशन में कांग्रेस जो है वो अपनी राजबाड़ों से न जुड़ने वाली नीति का त्याग कर देता है। नेक्स्ट है हमारा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी सम्मेलन में वर्ष 1939 में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। यह त्रिपुरी कहाँ है? त्रिपुरी कहाँ है? यह मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Jabalpur Madhya Pradesh में स्थित है। ये जो 1939 में हुआ क्या था कि सुभाष चंद्र बोस जो थे वो गांधी जी के एक कैंडिडेट थे जिनका नाम था पटाभी सीतारमैया। तो पटाभी सीतारमैया को अगर वोटिंग के देखा जाए तो उनको 1377 मत आया था और सुभाष चंद्र बोस को आया था 1580 मत। तो यहाँ सुभाष चंद्र बोस जीत जाते हैं और सुभाष चंद्र बोस जो है वो क्या बन जाते हैं, कांग्रेस के अध्यक्ष बन जाते हैं 1939 में दोबारा। पहले तो 1938 में कहाँ बनते हैं, 1938 में जो हरिपुरा में अधिवेशन होता है गुजरात में, और उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरा मध्य प्रदेश में जो अधिवेशन होता है उसकी भी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस दूसरी बार अध्यक्ष बने थे? तो पहली बार कब? पहली बार तो 1938 के हरिपुरा अधिवेशन में और दूसरी बार उन्नीस सौ उनचालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, त्रिपुरी अधिवेशन में। फिर उन्नीस सौ उनचालीस के ही त्रिपुरी अधिवेशन में यह पटाभी सीतारमैया को पराजित करते हैं और कांग्रेस के दूसरी बार अध्यक्ष बनते हैं। लेकिन फिर जो कार्यकारिणी के गठन के प्रश्न पे गांधी जी से मतभेद हो जाता है और उसके बाद यह त्याग पत्र दे देते हैं और फिर उसके बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है वो कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट हमारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किनको हराकर बने थे? अभी हम लोगों ने देखा पटाभी सीतारमैया को हराकर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई। देखिए पटाभी सीतारमैया फिर बाद में जाकर कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं कब? 1948 में जब जयपुर अधिवेशन होता है उसकी अध्यक्षता फिर पटाभी सीतारमैया के द्वारा ही किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में सुभाष चंद्र बोस ने पटाभी सीतारमैया को पराजित किया है? तो यह किसमें? त्रिपुरी अधिवेशन 1939 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा कि सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन हुआ था? तो सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र के बाद अभी हम लोगों ने देखा कौन हुए थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। वो एक्चुअली जो कार्यकारिणी के गठन के प्रश्न पे गांधी जी से मतभेद हो जाता है और इसके बाद सुभाष चंद्र बोस जो है वो त्याग पत्र दे देते हैं और फिर राजेंद्र प्रसाद को उसका अध्यक्ष बनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Rajendra Prasad. Rajendra Prasad से एक चीज़ और याद रखिएगा, उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में एक विशेष अधिवेशन होता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में दिल्ली में एक विशेष अधिवेशन होता है, उसकी भी अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया जाता है।
नेक्स्ट है हमारा कि कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के पश्चात सुभाष चंद्र बोस और दक्षिणपंथी का समस्त झगड़ा किस प्रश्न पर केंद्रित था? तो अभी हम लोगों ने देखा कांग्रेस कार्य समिति के गठन से संबंधित उन लोगों का झगड़ा था, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए एक्चुअली हुआ क्या था कि जो गोविंद बल्लभ पंत थे उनके द्वारा प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था कि सुभाष चंद्र बोस से यह कहा गया था कि वो गांधी जी की इच्छा के अनुसार अपनी कार्य समिति बनाएं, लेकिन गांधी जी जो थे वो इसे स्वीकार कर देते हैं और सुभाष चंद्र बोस से कहते हैं कि तुम अपनी मर्जी से कार्य समिति बनाओ। लेकिन सुभाष चंद्र बोस जो थे वो चाहते थे कि कांग्रेस कार्य समिति में नए विचारों के लोग तो हों, लेकिन वो अपनी कार्य समिति की घोषणा भी नहीं कर रहे थे। मतलब कहने का सिंपल सा मतलब ये है कि सुभाष चंद्र बोस चाहते थे कि आने वाले संघर्ष का नेतृत्व तो गांधी जी करे, परंतु संघर्ष की रणनीति जो है वो सुभाष चंद्र बोस और वामपंथी समूह तय करे। इसी पर गांधी जी जो है वो राजी नहीं होते हैं और अंततः फिर सुभाष चंद्र बोस जो है वो कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे देते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि किस भारतीय राष्ट्रवादी नेता ने जर्मनी और ब्रिटेन के बीच युद्ध को ऐसे ईश्वर प्रदत्त अवसर के रूप में देखा था जिसमें भारतीयों को उस स्थिति में अपने हित में लाभ उठाने का मौका मिलता। तो यह सुभाष चंद्र बोस ने देखा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Subhash Chandra Bose. देखिए यह बात है तब की जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। द्वितीय विश्व युद्ध का संकट जो है वो यूरोप में मंडराना शुरू हो गया था। उसी समय सुभाष चंद्र बोस जो है वो ये कहते हैं कि अब हमें समय का लाभ उठाना चाहिए और ब्रिटेन तथा जर्मनी के युद्ध का जो लाभ है वो उठाकर भारत को स्वाधीनता मांगनी चाहिए। उसके बाद फिर गांधी जी और अन्य कांग्रेसी नेताओं से वो इस नीति पर लाना चाहते थे कि भारत की स्वतंत्रता के लिए इंग्लैंड के दुश्मनों की सहायता ले ली जाए। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है देसी रियासतें। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? तो बटलर कमेटी का उद्देश्य था कि भारत सरकार तथा देसी राज्यों के मध्य संबंधों को सुधारना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए बटलर समिति की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका गठन तो हुआ था 1927 में। एक चीज़ याद रखिएगा, बटलर समिति को भारतीय रियासत समिति के नाम से भी जाना जाता है और इसका मुख्य उद्देश्य जो था वो यह था कि भारत सरकार और भारतीय रियासतों के बीच संबंधों की जाँच करना और ब्रिटिश भारत और भारतीय रियासतों के बीच आर्थिक एवं वित्तीय संबंधों को सुधारने हेतु सिफारिश करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि All India State People Conference का गठन कब हुआ था? तो All India State People Conference का गठन हुआ था 1927 में और इसमें विभिन्न रियासतों से आए लगभग 700 से अधिक राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने भाग लिया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1927 में। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन जो है वो 1939 में भारत प्रजामंडल यानी कि All India State People Conference के अध्यक्ष बने थे। तो उन्नीस सौ उनचालीस में जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, Jawaharlal Nehru को अध्यक्ष चुना गया था।
नेक्स्ट हमारा कि भारतीय संघ में राजबाड़ों का विलय अधिकाधिक किस सन में हुआ था, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा किस सन में हुआ था, तो सबसे ज़्यादा से ज़्यादा उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। देखिए सबसे ज़्यादा उन्नीस सौ सैंतालीस में ही हुआ था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक मान के चलिए कि सब राजबाड़ों का जो है वो विलय हो गया था, लेकिन किसको किसको छोड़कर, जूनागढ़, जम्मू कश्मीर और हैदराबाद को छोड़कर, इन तीनों को छोड़कर भारतीय संघ में राजबाड़ों का विलय जो है वो सब जगह सब में हो गया था। क्लियर है। अब देखिए एक चीज़ अगर हम लोग बात करते हैं, इन तीन राजबाड़ों को छोड़ दिया जाए तो उन्नीस सौ सैंतालीस तक जो है वो सभी राजबाड़े जो थे वो भारत में शामिल हो गए थे। फिर उन तीनों राजवाड़ों को भी 1948 में शामिल कर लिया गया था। लेकिन आपसे क्वेश्चन यहाँ पूछ रहा है कि अधिकाधिक किस सन में हुआ था, तो अधिकाधिक हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सैंतालीस में। नेक्स्ट है हमारा कि राज्यों का विलयना, विलयीकरण किसके नेतृत्व में हुआ था, वो कौन थे, तो वो सरदार पटेल थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B Sardar Patel. देखिए जो अंग्रेजी हुकूमत थी, मतलब ब्रिटिश सरकार जो थी, वो रियासतों को स्वाधीनता का दर्जा देकर एक बहुत बड़ा समस्या खड़ा कर दिया था। लेकिन फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बड़ी समझदारी और सूझबूझ से इन समस्या को सुलझा दिया। फिर राष्ट्रीय अस्थायी सरकार में पटेल रियासती विभाग के कार्यवाहक भी थे। उन्होंने भारतीय रियासतों को देशभक्ति को ललकारा और उनसे अनुरोध किया कि वो भारतीय संघ में अपनी रक्षा, विदेशी मामले और संचार व्यवस्था को भारत के अधीनस्थ बनाकर सम्मिलित हो जाए। फिर उन्होंने इससे ज़्यादा से ज़्यादा जो रियासतें थी उसको भारत में सम्मिलित कर लिया था। नेक्स्ट है हमारा कि अन्य राजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्य जो है वो भारत में शामिल होना विलंबित किया, तो सबसे लास्ट में कौन कौन, जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर। ये कब हुआ था, ये उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। इसको छोड़कर बाद बाकी जो सब था वो लगभग उन्नीस सौ सैंतालीस तक सबका विलय हो गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा कि जम्मू एंड कश्मीर भारत का अभिन्न अंग कब बना, तो 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है, जब कश्मीर के महाराजा जो थे हरि सिंह, वो भारत में विलय के लिए हस्ताक्षर पत्र उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को सौंप दिया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट है हमारा कि भारतवर्ष के विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने संयुक्त तथा स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजनाएं सामने रखी थी, तो ये पंजाब प्रांत ने रखा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पंजाब। देखिए भारत विभाजन के दौरान पंजाब राज्य ही जो है वो एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व की योजना प्रस्तुत किया था, लेकिन फिर सरदार पटेल जो थे वो उनके मंसूबों पर पानी फेर दिए थे और फिर पूर्वी पंजाब, पटियाला और पहाड़ी राज्यों का एक संघ बनाया गया जिसे पेप्सू कहा गया था।
नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित देशी राज्यों में से कौन जो है वो यथावत यानी स्टैंड स्टील समझौते का पक्षधर था? तो यह कौन था? हैदराबाद। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, हैदराबाद। देखिए अगर हम लोग स्टैंड स्टील समझौता यानी यथावत समझौता की बात करते हैं तो यह 29 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हैदराबाद रियासत और डोमिनियन ऑफ इंडिया के मध्य हस्ताक्षरित हुआ था। इस समझौते पर हैदराबाद राज्य के प्रधानमंत्री मीर लईक अली और डोमिनियन ऑफ इंडिया के गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन जो है वो हस्ताक्षर किया था। नेक्स्ट हमारा कि द्वितीय विश्व युद्ध के संबंध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की क्या नीति थी? तो इसमें यही नीति थी कि पूर्ण स्वतंत्रता का आश्वासन मिलने पर ब्रिटेन का सहयोग करेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए बात है ये कब की? द्वितीय विश्व युद्ध यानी 1939 की। 1939 में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ होता है। कांग्रेस जो है वो युद्ध में समर्थन के बदले भारत को स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किए जाने का प्रस्ताव रखता है। फिर जो तत्कालीन वायसराय होता है लॉर्ड लिन लिनलिथगो, वो क्या करता है कि वो भारतीय विधानमंडलों की सहमति के बिना ही भारत को युद्ध में शामिल कर लेता है और देश में आपातकाल की घोषणा कर देता है। नेक्स्ट है हमारा कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अंग्रेजों का सहयोग प्रदान किया था, यह बिल्कुल गलत है। और क्योंकि उन्हें पूर्ण स्वराज प्राप्त होने की आशा थी, ये भी गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, एस और आर दोनों जो है वो असत्य है। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ष 1939 में सभी प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया था, ये बिल्कुल सही है। और फिर कह रहा है कि कांग्रेस ने द्वितीय विश्व युद्ध के संदर्भ में वायसराय के जर्मनी के विरुद्ध युद्ध घोषित कर देने के निर्णय को स्वीकार नहीं किया था, तो ये भी बिल्कुल सही है। देखिए हुआ क्या था कि लॉर्ड लिनलिथगो की बात करते हैं तो वो 17 अक्टूबर 1939 को भारत को जर्मनी के विरुद्ध युद्धग्रस्त घोषित कर दिया था, लेकिन भारतीय विधानमंडलों की इसमें सहमति नहीं थी और इसी के कारण सभी प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दे दिया था। नेक्स्ट है हमारा कि 1939 में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने सात प्रांतों में त्यागपत्र दे दिया था, क्योंकि तो इसका रीजन क्या था? कांग्रेस अन्य चार प्रांतों में मंत्रिमंडल नहीं बना पाई थी, नहीं यह नहीं। कांग्रेस में वाम पक्ष के उदय में मंत्रिमंडल का कार्य कर सकना असंभव हो गया था, ये भी नहीं था। उनके प्रांतों में बहुत अत्यधिक सांप्रदायिक अशांति थी, ये भी नहीं था। देखिए रीजन तो ये था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों की सहमति के बगैर ही ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत को युद्धग्रस्त घोषित करके शामिल कर दिया जाना। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त कथनों ए बी सी में से कोई भी सही नहीं है। नेक्स्ट है हमारा कि द्वितीय महायुद्ध कब समाप्त हुआ था? तो द्वितीय विश्व युद्ध की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो 1 सितंबर 1939 को शुरू हुआ था, जब जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण करता है उसी के साथ द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो जाता है और फिर यह जाकर 1945 में समाप्त होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 1945 में समाप्त होता है।
नेक्स्ट है हमारा कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था। द्वितीय विश्व युद्ध कब? 1939 से लेकर 45 तक, और विंस्टन चर्चिल थे प्रधानमंत्री। विंस्टन चर्चिल का टेन्योर कब? 1940 से लेकर 1945 तक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Winston Churchill. Next topic है हमारा पाकिस्तान की मांग। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय मुसलमानों के पृथक राज के लिए पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले निम्न में से किसने किया था? तो सबसे पहले चौधरी रहमत अली और उनके मित्रों के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए, ये चौधरी रहमत अली जो थे वो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के छात्र थे और इन्होंने, इनका एक पत्र था जिसका शीर्षक था नाउ और नेवर, उसी में इन्होंने पाकिस्तान शब्द को सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट है हमारा कि मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र का विचार दिया गया था, तो यह किसके द्वारा दिया गया था? सर मोहम्मद इकबाल के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Mohammad Iqbal के द्वारा। यह बात कब की है? जब 1930 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की जो इलाहाबाद अधिवेशन चल रहा था, उसी में इकबाल जो है वो यह कहते हैं कि यदि यह सिद्धांत स्वीकार कर लिया जाता है कि भारतीय मुसलमानों को अपने देश में अपनी संस्कृति और परंपराओं के पूर्ण और स्वतंत्र रूप विकास का अधिकार है, तो मेरी इच्छा यह होगी कि पंजाब, उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक पृथक राज्य बना दिया जाए। नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत में एक पृथक मुसलमान राज्य का प्रस्ताव रखा था? तो अभी हम लोगों ने देखा किसने रखा था, मोहम्मद इकबाल ने। कब? जो 1930 का इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था मुस्लिम लीग का, उसी में यह प्रस्ताव रखा गया था। नेक्स्ट हमारा पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो यह किसके द्वारा किया गया था? मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Mohammad Ali Jinnah. देखिए ये बात कब की है? जब 1940 में मुस्लिम लीग का अधिवेशन लाहौर में हो रहा था, उसकी अध्यक्षता जो है वो मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा किया गया था और इसी अधिवेशन में भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग भी की थी। जो मोहम्मद अली जिन्ना था वो भाषण देते समय यह कहा था कि वो एक अलग मुस्लिम राष्ट्र के अतिरिक्त और कुछ भी स्वीकार नहीं करेगा। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? ये किसने कहा था? सरोजनी नायडू ने कहा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B A, Sarojini Naidu. देखिए इन्होंने क्यों कहा था, इसके पीछे का रीजन समझ लीजिए। ये बात है 1919 की, जब पार्लियामेंट सेलेक्ट कमेटी के सामने जिन्ना गवाही दे रहे थे तो उसमें उनसे पूछा गया था कि क्या आप सचमुच भारतीय राष्ट्रवादी के हैसियत से बोल रहे हैं? तो मोहम्मद अली जिन्ना जो था वो उत्तर में यह कहता है कि हाँ, वो मैं भारतीय राष्ट्रवादी के हैसियत से ही बोल रहा हूँ। फिर उसके बाद मेजर और बेबी गौर जो है, गौर जो है वो उसे पूछता है कि क्या आप राजनीतिक जीवन में मुसलमान और हिंदू के बीच में भेदभाव को जल्दी से जल्दी दूर करना चाहते हैं? तो उसके उत्तर में भी जिन्ना ने कहा था कि हाँ, मुझे सबसे ज़्यादा खुशी होगी जब यह दिन आएगा। तो जिन्ना के यही जो राष्ट्रवादी विचार थे और मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य समझौता कराने में जो मोहम्मद अली जिन्ना की महत्वपूर्ण भूमिका रही थी, इसी के कारण सरोजनी नायडू जो थे वो उन्हें हिंदू मुसलमान एकता का दूत कहा था।
नेक्स्ट है हमारा कि कथन नेहरू एक राष्ट्रभक्त है जबकि जिन्ना एक राजनीतिज्ञ है, यह व्यक्तित्व किया गया था, तो यह सर मोहम्मद इकबाल के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आप लोगों को एक पुस्तक याद होगा डिस्कवरी ऑफ इंडिया, जो कि जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखी गई है, और इसी पुस्तक में जवाहरलाल नेहरू लिखते हैं कि एक बार मुझे मोहम्मद इकबाल जो है वो उनसे मुलाकात होती है और उसी टाइम मोहम्मद इकबाल जो है वो यह कहते हैं कि आप एक राष्ट्रभक्त हैं और जिन्ना एक राजनीतिज्ञ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, sir Mohammad Iqbal के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कौन एक कथन मोहम्मद अली जिन्ना के विषय में सही नहीं है, यह पूछ रहा है। वह दो राष्ट्र सिद्धांत के समर्थक थे, ये बिल्कुल सही है। उन्होंने 1940 के मुस्लिम लीग के लाहौर के वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता किया था, हाँ बिल्कुल सही है। 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने किया था और इसी ने ही इसी अधिवेशन में भारत से अलग मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग भी की थी। असहयोग आंदोलन में उन्होंने भाग नहीं लिया था, हाँ ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि वो असहयोग आंदोलन से सहमत नहीं थे, वो सदैव डायरी रखते थे, ये गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा कि मुस्लिमों के लिए पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी? तो यह कहाँ हुआ था? 1930 के मुस्लिम लीग के अधिवेशन में इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हमारा मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला प्रस्ताव कहाँ पारित किया गया था? तो यह जब 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन हुआ था उसी में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 1940 में। नेक्स्ट है हमारा कि मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया गया था। तो मुस्लिम लीग द्वारा जो पाकिस्तान का प्रस्ताव है वो मार्च 1940 में पारित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी मार्च 1940 में लाहौर अधिवेशन में। नेक्स्ट है हमारा कि वर्ष 1940 में मुस्लिम लीग के अधिवेशन में पाकिस्तान के सृजन का प्रस्ताव किसने रखा था? तो यह खलीक उज्जमा के द्वारा रखा गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए जब मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन लाहौर में हो रहा था तो भारत का उसी में रखा गया था कि भारत का विभाजन करके एक पृथक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की गई थी और इस प्रस्ताव को फजलुल हक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था और खलीक उज्जमा जो था वो इसका अनुमोदन किया था। नेक्स्ट है हमारा कि पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार की थी? देखिए हाँ हम्म चलिए क्वेश्चन कह रहा है कि पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा जो है वो सिकंदर हयात खां के द्वारा तैयार किया गया था। इसकी रूपरेखा तैयार करने में मेनली रूप से सिकंदर हयात खां, फजलुल हक, ये सब जो थे वो विशेष भूमिका निभाए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी सिकाय सिकंदर हयात खां।
नेक्स्ट है हमारा मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन जिसमें जिन्ना के दो राष्ट्र के सिद्धांत को मान्यता दी गई थी, वो कहाँ हुआ था? तो 1940 में लाहौर में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Lahore. Next हमारा वह कौन तिथि थी जब मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस मनाया था? तो पाकिस्तान दिवस मुस्लिम लीग कब मनाया है? 23 मार्च 1943 को। तो इस क्वेश्चन देखिए, अगर ऑप्शन में यहाँ 1940 भी रह सकता है, वहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, 1940 में हुआ था। लेकिन जब 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग का अधिवेशन लाहौर में हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा? मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा। और इसी अधिवेशन में भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान की भी मांग की, की गई थी। और इसी तिथि को यादगार बनाने के लिए 23 मार्च 1943 को मुस्लिम लीग के द्वारा पाकिस्तान दिवस मनाया गया था। नेक्स्ट है हमारा कि मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन 1940 की अध्यक्षता किसने किया था? तो मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा कि महात्मा गांधी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के लिए प्रथम सत्याग्रही कौन चुने गए थे? तो प्रथम सत्याग्रही चुने गए थे विनोबा भावे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number B, option number D Vinoba Bhave. देखिए, अगस्त प्रस्ताव को जब पूरी तरह से स्वीकार कर दिया गया था तो कांग्रेस जो है वो गांधी जी के नेतृत्व में व्यक्तिगत सत्याग्रह जो है वो शुरू करता है। कब? 17 अक्टूबर 1940 को। और इसी में विनोबा भावे जो है वो प्रथम सत्याग्रही होते हैं और पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है वो दूसरे सत्याग्रही होते हैं। नेक्स्ट हमारा व्यक्तिगत सत्याग्रह यानी कि इंडिविजुअल सिविल डिसोबीडियंस किसने आरंभ किया था? देखिए यहाँ ऑप्शन में महात्मा गांधी नहीं है, तब आप विनोबा भावे टिक कर सकते हैं, लेकिन अगर महात्मा गांधी रहेगा तो वो महात्मा गांधी ही होगा, क्योंकि विनोबा भावे की अगर बात करते हैं तो गांधी जी के नेतृत्व में शुरू हुआ था व्यक्तिगत सत्याग्रह। ठीक है, प्रथम सत्याग्रही थे विनोबा भावे, लेकिन यहाँ महात्मा गांधी ऑप्शन में नहीं है। एक चीज़ याद रखिएगा, व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन के नाम से भी जाना गया है। नेक्स्ट हमारा कि व्यक्तिगत सत्याग्रह में विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही चुना गया, दूसरा कौन था? तो दूसरा कौन था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। व्यक्तिगत सत्याग्रह की अगर बात करते हैं तो 17 अक्टूबर 1940 को पाबनार में शुरू किया गया था। नेक्स्ट हमारा कि सर्वोदय शब्द का प्रयोग जो है वो सर्वप्रथम किसने किया था? तो सर्वोदय शब्द का प्रयोग जो है वो सर्वप्रथम महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A Mahatma Gandhi. और विनोबा भावे द्वारा गांधी जी के आदर्शों के प्रचार करने के लिए सर्वोदय समाज की स्थापना की गई थी। तो विनोबा भावे मत टिक कीजिएगा, विनोबा भावे के द्वारा सर्वोदय समाज की स्थापना की गई थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है हमारा टॉपिक, वो है क्रिप्स मिशन 1942। कह रहा है भारत में क्रिप्स मिशन किस वर्ष आया था? तो भारत में क्रिप्स मिशन जो है वो 1942 में आया था, मार्च 1942। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1942। देखिए यह बात कब है? द्वितीय विश्व युद्ध के में जब जापान की बढ़ती हुई शक्ति को देखते हुए जो अंतर्राष्ट्रीय समुदाय था, विशेषकर अमेरिका, चीन और ऑस्ट्रेलिया, वो ब्रिटेन पर भारत को स्वतंत्र करने के लिए दबाव बनाता है और उसके फलस्वरूप स्टैफोर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में जो क्रिप्स मिशन है वो मार्च 1942 में भारत आता है।
नेक्स्ट हमारा कि ब्रिटानिया सरकार के प्रस्ताव के प्रारूप घोषणा जो सर स्टैफर्ड क्रिप्स लाए थे में सम्मिलित था कि भारत को एक डोमिनियन स्थिति दे दी जानी चाहिए। एकदम बिल्कुल इसमें कहा गया था कि युद्ध के बाद भारत को डोमिनियन राज का दर्जा दिया जाएगा जो किसी बाहरी सत्ता के अधीन नहीं होगा, तो यह तो सही है। कह रहा है कि सब प्रांतों और राज्यों को मिलाकर एक भारतीय संघ होना चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। उसमें यह कहा गया था कि भारतीयों को अपना संविधान निर्मित करने का अधिकार दिया जाएगा, जिसके लिए युद्ध के बाद एक संविधान निर्मात्री परिषद बनेगी जिसमें ब्रिटेन भारत के प्रांतों के निर्वाचित सदस्य और देसी राजवाड़ों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। फिर कह रहा है कि कोई भी प्रांत या भारतीय राज्य भारतीय संघ के बाहर रहने का निर्णय ले सकता है, तो ये भी कहा गया था। फिर है कि, कि भारत का संविधान भारत की जनता द्वारा निर्मित किया जाएगा, तो ये भी कहा गया था। तो ये चारों का चारों जो है वो क्रिप्स प्रस्ताव में कहा गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी चारों। नेक्स्ट है हमारा कह रहा है कि 1942 के क्रिप्स मिशन का एक महत्वपूर्ण पहलू क्या था? तो एक महत्वपूर्ण पहलू यह था कि वो द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत बाद भारत संघ की स्थापना करना और उसे डोमिनियन पद प्रदान करना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो क्रिप्स मिशन के संबंध में सही नहीं है, यह पूछ रहा है। युद्ध समाप्त होने पर डोमिनियन दर्जा, हाँ ये बिल्कुल बात कही गई थी। संविधान सदन द्वारा निर्मित संविधान मान, ये भी कहा गया था। नई कार्य परिषद की नियुक्ति जिसमें हिंदुओं तथा मुसलमानों का समान प्रतिनिधित्व, ये नहीं कहा गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा कि सर स्टैफर्ड क्रिप्स की योजना में यह परिकल्पना थी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या था कि भारत को डोमिनियन स्टेट दे देना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत को डोमिनियन स्टेट दे देना चाहिए। नेक्स्ट हमारा कि किसकी दृष्टि में क्रिप्स प्रस्ताव जो है वो एक टूटते हुए बैंक के नाम एक उत्तर दिनांकित चेक यानी post dated cheque upon a crashing bank था, तो यह महात्मा गांधी का कथन था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Mahatma Gandhi. Next हमारा निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्रिप्स प्रस्ताव में प्रावधान सम्मिलित थे भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के लिए नहीं, क्योंकि क्रिप्स प्रस्ताव के तहत युद्ध के पश्चात भारत को सिर्फ और सिर्फ डोमिनियन अधिराज्य का दर्जा दिए जाने का प्रस्ताव रखा गया था। संविधान निर्मात्री निकाय की रचना के लिए, तो ये सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, केवल दो। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? तो क्रिप्स मिशन किसने भेजा था? 1942 में आया था। 1942 में कौन था? विंस्टन चर्चिल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D, Winston Churchill. इसी ने ही मार्च 1942 में सरकार के जो मंत्री थे सर स्टैफर्ड क्रिप्स, उसके नेतृत्व में क्रिप्स मिशन जो है वो भारत आया था। नेक्स्ट हमारा निम्नलिखित में से कौन जो है वो क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे? तो कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और मौलाना अबुल कलाम आजाद। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के आंदोलनों को राजनीतिक फिरौती कहा था? तो यह किसने कहा था? लॉर्ड लिनलिथगो ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, Lord Linlithgow. Lord Linlithgow से याद रखिएगा इसका जो कार्यकाल था वो 1936 से लेकर 1944 तक था और यह वायसराय और गवर्नर जनरल का कार्यकाल में भारत में सबसे लंबा कार्यकाल इसी का था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.